नमस्कार, The News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अपूर्वा सिंह। हनुमान जयंती के अवसर पर हर साल रायपुर रेलवे स्टेशन स्थित हनुमान मंदिर में भव्य आयोजन किया जाता था, लेकिन इस बार कोरोना वायरस के चलते ऐसा नहीं हो सकेगा। वायरस के प्रकोप के कारण लगातार दो वर्षों से यहां किसी प्रकार का आयोजन नहीं हो पा रहा है। हनुमान जयंती समिति के अध्यक्ष राजकुमार राठी ने बताया कि इस बार 27 अप्रैल को हनुमान जयंती है। चूंकि Raipur collector doctor S Bharathidasan ने 6 मई तक जिले में लॉकडाउन लगाया हुआ है, इसलिए इस बार हनुमान जन्म उत्सव पर किसी प्रकार का आयोजन नहीं किया जाएगा। राठी ने बताया कि पिछले 40 सालों से रेलवे स्टेशन स्थित हनुमान मंदिर में जन्मोत्सव मनाने की परंपरा रही है, जिसमें छत्तीसगढ़ के मंत्री नेता भी शामिल होते थे। भगवान की महाआरती के बाद विशाल भंडारे का आयोजन किया जाता था, जिसमें करीब पच्चीस हजार श्रद्धालु प्रसादी ग्रहण करने आते थे।
देखिए, रेलवे स्टेशन हनुमान मंदिर जो है, मैं समझता हूँ छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा मंदिर है और हर शनिवार मंगलवार वहाँ पर भंडारे का आयोजन हम लोग करते थे। और हनुमान जयंती के दिन मैं समझता हूँ कम से कम पच्चीस हज़ार श्रद्धालु हनुमान जी के आके दर्शन करते थे, प्रसादी ग्रहण करते थे और पूरा जो हम रेलवे स्टेशन है वो हनुमान जी की जय जयकार से मैं समझता हूँ पूरा वातावरण हनुमान में हो जाता था। और छत्तीसगढ़ शासन के सब मंत्री, विधायक और हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथी, सभी व्यापारिक संस्थाओं के अध्यक्ष और शहर के गणमान्य नागरिक जो हनुमान जी की महाआरती हम लोग बारह बजे करते थे, सभी उसमें शामिल होते थे। और मुझे लगता है कि ऐतिहासिक कार्यक्रम था और छत्तीसगढ़ में एक अनूठा कार्यक्रम था, क्योंकि रेलवे स्टेशन से जो यात्री अपनी यात्रा करते थे, क्या भिलाई, दुर्ग, राजनांदगांव, क्या चरोदा, क्या कुम्हारी, क्या इधर हम पकड़ लें बिलासपुर, जो जाते थे वो सभी यहाँ पर मंदिर आते थे। और हम लोग भी उनसे निवेदन करते थे कि आप या आपकी यात्रा मंगल में हो, आज हनुमान जयंती है, आप हनुमान जी का दर्शन करें और प्रसादी का लाभ लें। तो सभी वहाँ से रेलवे स्टेशन से मैं समझता हूँ रायपुर से सत्रह ट्रेन आना जाना करती है और पैंतीस से चालीस हज़ार यात्री वहाँ से निकलते थे। तो सभी को हम लोग अनुरोध करते थे कि आप प्रसादी ग्रहण करें। विगत वर्ष भी कोरोना के कारण हमारा ये कार्यक्रम नहीं हो पाया, इस वर्ष भी कोरोना के कारण छः मई तक, क्योंकि जिलाधीश महोदय ने लॉकडाउन की घोषणा की है और हम सरकार की गाइडलाइन का पालन करते हुए कल जो हनुमान जयंती का कार्यक्रम है उसे रद्द कर दिया है। और आपके माध्यम से मैं सभी हनुमान भक्तों से अपील करूंगा कि सभी अपने अपने घर पे हनुमान जी की जयंती के उपलक्ष्य में हनुमान चालीसा का पाठ करें, सुंदरकांड का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें, प्रसादी जो है हनुमान जी को भोग लगाएं, लेकिन बिना ज़रूरत के घर से ना निकले और अगर बहुत ज़रूरी हो तो मास्क का प्रयोग करके घर से बाहर निकले, सैनिटाइज़र का प्रयोग करें। क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये जो काम है, जो काल अभी चल रहा है, जो समय चल रहा है, बहुत ज़्यादा खतरनाक समय है। लगातार हमारे रायपुर में और पूरे प्रदेश में सात हज़ार जो कोरोना से पीड़ित थे उनकी मौत हुई है और एक्टिव केस लगभग साढ़े छः लाख है। तो हमको संभल के रहना है। मैं सभी हनुमान भक्तों के आपके माध्यम से पुनः अपील करता हूँ कि हनुमान जी का जन्मोत्सव कल हम लोग जो है अपने घर पर मनाएं और कोरोना काल में हम अपने जीवन को बचा कर रखें, यही हमारी हनुमान जयंती की हनुमान जी के प्रति हम लोगों का सच्चा जो है सम्मान होगा। और हनुमान जयंती का जो हमारा जो हनुमान जी का जन्मदिन है उसे पूरे हनुमान भक्त इस प्रकार से अगर पालन करेंगे तो मैं समझता हूँ हनुमान जी बहुत प्रसन्न होंगे और हमारा रायपुर शहर, राजधानी रायपुर और पूरा प्रदेश, पूरा देश और पूरा विश्व हनुमान जयंती के, हनुमान जी के जन्मदिन के बाद, जयंती के बाद कोरोना के संक्रमण से मुक्त होगा। यही मैं ईश्वर से कामना करता हूँ, हनुमान जी के से कामना करता हूँ।